हेलो दोस्तों, आज की इस वीडियो में लोग देखने वाले हैं objective Questions जो आपके एग्जाम में आ सकते हैं, क्योंकि इस टाइप का क्वेश्चन आपके एग्जाम में अक्सर रिपीट किए जाते हैं। तो चलिए इस वीडियो को शुरू करते हैं। क्वेश्चन नंबर वन देखिए क्या कहा जा रहा है, the book is dash the table. तो यहाँ पे आपको बताना है कि कौन सा प्रपोजिशन सुटेबल है, कौन सा प्रपोजिशन बिल्कुल सही बैठ रहा है। यहाँ पे इन आएगा, एट आएगा, ऑफ आएगा या फिर ऑन आएगा। अगर आपने थोड़ा सा भी पढ़ा हुआ है प्रपोजिशन तो आप राइट आंसर बता देंगे। तो देखिए क्या बोला जा रहा है, एक टेबल है, ठीक, और इस टेबल के ऊपर क्या है, एक किताब है। तो मुझे बताइए इस टेबल के सरफेस को, ये जो बुक का जो सरफेस है वो टच कर रहा होगा, ठीक है। और आपको पता होगा जब एक ऑब्जेक्ट का सरफेस दूसरे ऑब्जेक्ट के सरफेस को टच करता है तो उस केस में हम लोग ऑन का यूज करते हैं, यानी ऑप्शन नंबर डी बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। ओके गाइज, तो चलिए क्वेश्चन नंबर टू की ओर बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर टू देखते हैं। क्वेश्चन नंबर टू देखिए क्या कहा जा रहा है, we dash watching TV in our room, we dash watching TV in our room. तो यहाँ पे क्या आएगा, आर, वॉज, हैव या इज। तो देखिए गाइस, यहाँ पे भी फोर यूज किया गया है। यहाँ पे क्या यूज किया गया है, भी फोर यूज किया गया है, यानी वर्ब का फोर्थ फॉर्म यूज किया गया है। और मुझे बताइए वर्ब का फोर्थ फॉर्म किस किस हेल्पिंग वर्ब के साथ यूज किया जाता है? क्या हैव के साथ भी फोर का यूज किया जाता है? नहीं। इसका मतलब ये ऑप्शन तो ऐसे ही एलिमिनेट हो गया। आपको एग्जाम में ऐसे ही ऑप्शन को एलिमिनेट कर देना है अगर आप किसी ऑप्शन में फंस रहे हैं तो, ठीक है। तो ये ऑप्शन तो बिल्कुल भी नहीं होगा क्योंकि हैव, हैज और हैड इन तीनों के साथ थर्ड फॉर्म का यूज किया जाता है, फोर्थ फॉर्म तो कभी नहीं आएगा। इज तो लगता है फोर्थ फॉर्म के साथ, ठीक है, इसको रखेंगे। वॉज भी लगता है, इसको भी रखेंगे। आर भी लगता है फोर्थ फॉर्म, ये भी रखेंगे। लेकिन वी के साथ बताइए क्या इज लगता है? क्या क्या प्लूरल सब्जेक्ट के साथ हम लोग सिंगुलर वर्ब का यूज करते हैं? जी नहीं, तो ये तो गलत हो गया। यहाँ पे भी देखिए ये सिंगुलर वर्ब है तो ये भी क्या हो गया, गलत। यानी कि यहाँ पे आर जो है वो बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा। We are watching TV in our room. I hope कि आप लोगों को क्वेश्चन नंबर टू समझ में आ गया होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर थ्री। बहुत सारे स्टूडेंट बोलते हैं सर आप इतना एक्सप्लेनेशन क्यों देते हैं, वीडियो काफी लॉन्ग हो जाता है। देखिए कुछ नए स्टूडेंट भी रहते हैं, ठीक है, तो उनको समझ नहीं आता है कि मैंने कैसे ऑप्शन को सिलेक्ट किया, तो मुझे बताना पड़ता है। ओके, तो अगर आप देखना चाहते हैं तो देखिए, अदरवाइज नहीं देखना चाहते हैं, ठीक है, तो मैं क्या कर सकता हूँ। अगर आप बार बार उन चीज़ों को देखेंगे जो मैंने आपको बताया है तो वो आपका रिवीजन ही होगा। मैं इसलिए बार बार कॉन्सेप्ट को बताता हूँ ताकि आपका रिवीजन भी हो जाए और जो न्यू स्टूडेंट आए हैं उनको भी कोई भी प्रॉब्लम ना हो, ठीक है। चलिए स्टार्ट करते हैं। क्वेश्चन नंबर थ्री देखिए, We dash the piano, piano तो आप लोग अच्छे से जानते होंगे, है ना, जो एक बड़ा सा बोर्ड होता है, याद आया, बड़ा सा बोर्ड टाइप का रहता है, यहाँ पे काला उजला रहता है ना, की टाइप का दबाने वाला, उससे दबाने से क्या होता है, आवाज म्यूजिक निकलता है उसमें से, है ना। तो यहाँ पे बोला जा रहा है वी डैश द पियानो, तो क्या हो जाएगा, एम बताइए, एम प्लेइंग होगा क्या, एम तो बस आई के साथ ही लगता है, ये ऑप्शन तो नहीं होगा। इज लगेगा क्या, यू के साथ तो इज नहीं लगता है सर, ये भी नहीं होगा। क्या वॉज लगेगा क्या, you was playing the piano, नहीं सर, ये भी गलत है। यानी कि you are playing the piano, ये ऑप्शन बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा, तुम पियानो बजा रहे हो, ठीक है, you are playing the piano. आगे बढ़ते हैं fourth number question. Fourth number question देखिए क्या कहा जा रहा है, Tanu dash the radio, the radio. अब यहाँ पे देखिए लिसनिंग वर्ब का यूज करना है। तनु क्या कर रही है, रेडियो को लिसन कर रही है, ठीक है, रेडियो को क्या कर रही है, वो सुन रही है, ठीक। तो यहाँ पे आपको बताना है कि कौन सा ऑप्शन सही होगा। तो देखिए जो ऑप्शन बिल्कुल गलत है उसको सबसे पहले आउट कर लेते हैं, यानी एलिमिनेट कर देते हैं, बाहर कर देते हैं। यहाँ पे हैड के साथ फोर्थ फॉर्म यूज कर दिया है जो कि बिल्कुल गलत है। क्या है, बिल्कुल गलत, क्योंकि हैव, हैज और हैड इन तीनों के साथ वर्ब का थर्ड फॉर्म ही यूज किया जाता है, फोर्थ फॉर्म कभी नहीं आता है। इसका मतलब ये ऑप्शन तो कभी नहीं होगा, ठीक। यहाँ पे देखिए हैज लिसनिंग, फिर यहाँ पे वही मिस्टेक करके दे दिया हुआ है, ये भी कभी नहीं होगा। यानी कि यहाँ पे इज लिसनिंग भी हो सकता है, एम लिसनिंग भी हो सकता है। अब मुझे बताइए तनु के साथ एम लगेगा क्या? बिल्कुल नहीं, एम बस आई के साथ लगता है, एम बस आई के साथ लगता है, इसका मतलब ये भी गलत है। तीन ऑप्शन तो ऐसे ही कट गया, आपको राइट आंसर मिल गया, यानी ऑप्शन नंबर ए जो है आपका बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा। Tanu is listening to the radio. I hope कि आपको क्लियर हो गया होगा। आगे बढ़ते हैं question number five. Question number five देखिए, I dash living here since 2010। अब देखेंगे लिविंग है यहाँ पे वर्ब का फोर्थ फॉर्म है। अब सर ने बोला था कि इज एम आर में से कुछ आएगा, है ना, वर्ब का फोर्थ फॉर्म दिख गया, इज एम आर में से कुछ आएगा, लगा दो जल्दी से। नहीं भाई रुकिए, देखिए इस वाले में क्वेश्चन में मैंने जहाँ पे इज एम आर आपको बताया था लगाने के लिए, इस वाले में यहाँ पे सिंस या फॉर कहीं पे भी नहीं था, समझ रहे हैं, यहाँ पे कहीं पे भी सिंस या फॉर नहीं था, इसलिए मैंने ये रूल बताया आपको, समझ रहे हैं। यहाँ पे देखिए आपको, यहाँ पे देखिए सिंस यूज किया गया है, सिंस 2010, सिंस 2010 यूज किया गया है, तो समझ रहे हैं यहाँ पे सिंस यूज किया गया है। और सिंस किस टेंस में यूज किया जाता है, परफेक्ट कॉन्टिन्यूअस में, चाहे वो प्रेजेंट परफेक्ट कॉन्टिन्यूअस हो या पास्ट परफेक्ट कॉन्टिन्यूअस हो या फ्यूचर परफेक्ट कॉन्टिन्यूअस हो, इन तीनों में फॉर या सिंस का यूज किया जाता है। तो इसका मतलब है कि ये कॉन्टिन्यूअस तो नहीं है, ये परफेक्ट कॉन्टिन्यूअस है, तो एम नहीं आएगा, ठीक है, एम को सिलेक्ट मत कर लीजिएगा। हैव भी कभी नहीं आएगा क्योंकि हैव के साथ थर्ड फॉर्म लगता है, ये तो गलत हो गया।
अब देखिए आई के साथ हैज लगता है क्या? नहीं, आई के साथ हैव लगता है, इसका मतलब ए ऑप्शन भी गलत है, यानी ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल सही हो जाएगा। क्या हो जाएगा? I have been living here since 2010। Okay, clear है। आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर 6। क्वेश्चन नंबर 6 देखिए क्या कहा जा रहा है, चूज द करेक्ट सेंटेंस। यहाँ पे आपको चार सेंटेंस दिए गए हैं, आपको बताना है कि कौन सा सही है। तो देखते हैं गाइस कि कौन सा सेंटेंस जो है वो आपका सही है। तो देखिए शी वांट 3 एग, अगला है she wants 3 egg, she wanting 3 egg. अब देखिए यहाँ पे शी वांटिंग कर दिया, ये तो बिल्कुल ही गलत है। यहाँ पे सब्जेक्ट के बाद डायरेक्ट ही we four use कर दिया, इज एम आर का तो यूज ही नहीं किया, तो ये तो बिल्कुल ही गलत सेंटेंस है, इसको हटा ही लेते हैं। शी वांट्स 3 एग्स। अच्छा अब देखिए यहाँ पे ही सी इट है और इस ही सी इट के साथ वी फाइव का प्रयोग किया जाता है, यहाँ पे वी वन का प्रयोग कर दिया गया, ये तो ऑप्शन गलत हो गया, ये ऑप्शन तो यहाँ पे गलत हो गया, समझ रहे हैं। आगे देखिए शी वांट्स, अब यहाँ पे वी फाइव तो कर दिया है, ये तो सही है, ठीक, यहाँ पे भी वांट्स है, देखिए शी वांट्स, शी वांट्स यहाँ तक तो सही है। आगे पढ़िए 3, यहाँ पे भी 3 बिल्कुल सही है, यहाँ पे एग है, यहाँ पे एग्स है। अब बताइए एग होगा कि एग्स होगा? तो एक चीज आप मेरा हमेशा अपने दिमाग में रखिएगा, जब भी इंग्लिश में एक से थोड़ा भी ज्यादा हो जाता है, एक से थोड़ा भी ज्यादा हो जाता है, यानी 1.5 भी हो जाता है, यानी डेढ़ भी हो जाता है, तो भी वो क्या हो गया, प्लूरल हो गया, यानी एक से ज्यादा हो गया। इंग्लिश ग्रामर में एक होता है तो उसको सिंगुलर बोलते हैं और एक से ज्यादा होता है तो उसको प्लूरल बोलते हैं। यानी यहाँ पे 3 एग के बारे में बात किया जा रहा है, यानी 3 अंडे के बारे में बात किया जा रहा है, तो एक से तो ज्यादा ही है, तो एग नहीं होगा एग्स होगा, यानी कि ऑप्शन नंबर डी बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा। ऑप्शन नंबर बी भी आपका गलत हो जाएगा। समझ रहे हैं, काफी डीप क्वेश्चन था, अगर जिसको कॉन्सेप्ट नहीं पता होगा वो ऑप्शन नंबर बी को भी सिलेक्ट करके आ जाएंगे। समझ रहे हैं। आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर 7 की ओर। क्वेश्चन नंबर 7 देखिए क्या कहा जा रहा है, you dash get a new dress tomorrow. Get का मतलब होता है प्राप्त होना, मिलना, ठीक है। और यहाँ पे कौन सा वर्ड यूज किया गया है, टुमारो। इस टुमारो का मतलब क्या होता है सर? इस टुमारो का मतलब होता है कल। इस टुमारो का मतलब क्या होता है? इस टुमारो का मतलब होता है कल, चापाकल वाला कल नहीं, आने वाला कल, ठीक है, यानी फ्यूचर। और ये टुमारो फ्यूचर को ही शो करता है, यानी आने वाले कल को शो करता है। अब बोलेंगे सर यस्टरडे का मतलब भी तो कल होता है, लेकिन वो बीता हुआ कल होता है, ठीक है, ये आने वाला कल के बारे में बात किया जा रहा है। डू का यूज कब करते हैं? प्रेजेंट टेंस में। फ्यूचर को ये तो डिनोट ही नहीं करता है तो डू नहीं होगा। डिड तो पास्ट टेंस को शो करने के लिए यूज किया जाता है, ये नहीं होगा। हैडंट भी आपका मतलब हैड भी आपका पास्ट को ही शो करने के लिए किया जाता है, तो ये नहीं होगा। बचा कौन? विल। और विल ही तो हम लोग विल और शैल का ही यूज तो हम लोग किसके, किसको शो करने के लिए करते हैं? फ्यूचर को। और यहाँ पे टुमारो आपको किसको दिखा रहा है? फ्यूचर को ही दिखा रहा है, तो यहाँ पे विल हो जाएगा। You will get a new dress tomorrow. Okay, question number 8, क्वेश्चन नंबर एट देखिए क्या कहा जा रहा है, वी डैश हिम यस्टरडे। अब देखिए गाइस यहाँ पे बहुत मजा आने वाला है। यस्टरडे आपको दिख गया, क्या दिख गया यहाँ पे? यस्टरडे, यानी इसका मतलब क्या होता है? इसका मतलब होता है कल। लेकिन ये कल कौन सा होता है? ये बीता हुआ कल होता है, ठीक है, पास्ट टाइम का बीता हुआ कल। अब देखिए जब भी आपको पास्ट दिख जाए, ठीक है, ये class 12th वालों के लिए बता रहा हूँ, जब भी आपको पास्ट टाइम दिख जाए, जैसे last night, last week, last year, last month, last day, ऐसा कुछ दिख जाए, यस्टरडे दिख जाए, तो आपको भी टू यूज करना है। सब्जेक्ट के बाद भी टू यूज करना है। और अगर नेगेटिव है तो डिडंट यूज करना है, नेगेटिव है तो डिडंट यूज करना है, समझ रहे हैं। तो यहाँ पे भी टू खोजिए, क्या ये आपका भी टू है? क्या ये आपका पूरा भी टू है? नहीं, क्योंकि हैव के बाद ये थर्ड फॉर्म यूज होता है, हैव के बाद थर्ड फॉर्म यूज होता है, यानी विजिटेड जो यहाँ पे है, आपको लग रहा होगा विजिटेड तो सेकंड फॉर्म भी होता है, तो ये हो सकता है, तो नहीं, ये नहीं होगा, क्योंकि हैव, हैज और हैड इन तीनों के बाद थर्ड फॉर्म यूज किया जाता है। ये भी थ्री है, यहाँ पे विजिटिंग कर दिया है, भी फोर कर दिया है, ये क्या है? भी फोर, हमको चाहिए क्या? भी टू चाहिए, ये भी गलत हो गया। यहाँ पे देखिए विजिटिंग कर दिया, भी फोर कर दिया, ये भी गलत हो गया। बचा कौन सा option? Option number B visited, यानी बी ऑप्शन आपका बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा क्वेश्चन नंबर एट का। आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर नाइन की ओर। क्वेश्चन नंबर नाइन देखिए क्या कहा जा रहा है, चूज द करेक्ट सेंटेंस। यहाँ पे क्या करना है, आपको सही सेंटेंस को सिलेक्ट करना है कि कौन सा सेंटेंस सही है। तो देखिए यहाँ पे ही है, यहाँ पे ही है, यहाँ पे भी ही है, यहाँ पे भी ही है, यहाँ विल, यहाँ विल, यहाँ विल, यहाँ पे भी विल है, यहाँ पे नेवर है, यहाँ पे नेवर है, यहाँ पे नेवर है, यहाँ पे भी नेवर है, यानी यहाँ तक तो सारा कुछ बिल्कुल सही है। चेंज हो रहा है तो आगे चेंज हो रहा है। क्या चेंज हो रहा है? यहाँ पे स्पीक अ लाई है, यहाँ पे टेल लाई है, यहाँ पे से अ लाई है, यहाँ पे टेल अ लाई है। तो ध्यान रखिएगा झूठ बोलने का जो अंग्रेजी होता है वो होता है टेल अ लाई। क्या होता है? टेल अ लाई। इसको और दूसरे तरीके से आप नहीं बोल सकते, मतलब आप ऐसे नहीं बोल सकते स्पीक अ लाई, बिल्कुल गलत हो जाएगा, ठीक है, बिल्कुल गलत हो जाएगा ये सेंटेंस अगर आप इसमें थोड़ा सा भी चेंज करते हैं। आप इसमें से यहाँ तक कि इस ए को भी रिमूव नहीं कर सकते हैं, ये बना हुआ सेंटेंस है। जैसे कि गाना गाना का अंग्रेजी क्या होता है? सिंग अ सॉन्ग, तो इसमें ना तो आप अ हटा सकते हैं ना ही आप सॉन्ग हटा सकते हैं, समझ रहे हैं। वैसे ही टेल अ लाई का मतलब होता है झूठ बोलना, ठीक है, ना तो इसमें से आप ए हटा सकते हैं ना ही लाई को हटा सकते हैं। तो ये जो स्पीक यहाँ पे यूज कर दिया, यहाँ पे तो वर्ब ही चेंज कर दिया, ये तो कभी नहीं होगा, ठीक। यहाँ पे टेल लाई कर दिया, ए आर्टिकल को हटा दिया यहाँ पे, ये भी गलत हो गया। अब यहाँ पे भी वर्ब को ही चेंज कर दिया है, से अ लाई कर दिया है, ये भी बिल्कुल गलत हो जाएगा। यानी कि बचा कौन सा option? Option number D, option number D. इसलिए मैं बोलता हूँ आपको वर्ब फॉर्म से याद किया करिए, वर्ब फॉर्म से याद होंगे तो आपको एग्जाम में बहुत फायदा होने वाला है, ठीक है, बहुत। चलिए आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर टेन की ओर। क्वेश्चन नंबर टेन देखिए क्या कहा जा रहा है, Dash she travel with us yesterday. अब यहाँ पे फिर से आपको क्या दिख गया है, यस्टरडे दिख गया है, यानी कि सिंपल पास्ट में ये बनेगा, ये बीते हुए कल को दिखा रहा है, यानी कैन का यूज तो नहीं करेंगे, कैन का यूज तो नहीं करते हैं पास्ट टाइम को डिनोट करने के लिए, डज का यूज भी नहीं करते हैं पास्ट टाइम को डिनोट करने के लिए, मे भी आपका मॉडल है इसका भी यूज पास्ट टाइम को डिनोट करने के लिए नहीं किया जाता है। तो बचा कौन सा ऑप्शन, ऑप्शन नंबर सी। देखें यहाँ पे डिडंट ही यूज किया गया है, तो सी यहाँ पे क्या हो जाएगा, didn't she travel with us yesterday, option number C बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा। आई होप गाइस कि आप लोगों को जो आज का वीडियो है काफी ज्यादा इंफॉर्मेटिव लगा होगा। इंफॉर्मेटिव लगा है तो वीडियो को करना है लाइक। गाइस आप लोग सब्सक्राइब नहीं कर रहे, देखिए सब्सक्राइब का रेशियो कितना ज्यादा कम है, प्लीज सब्सक्राइब करिए। मैं आप लोगों के लिए इतना मेहनत कर रहा हूँ तो मेरे लिए थोड़ा सा मेहनत करिए, सब्सक्राइब कर दीजिए। और Facebook पे देख रहे हैं तो मुझे फॉलो कर लीजिए। तो गाइज आज के इस वीडियो में बस इतना ही, मिलते हैं फिर किसी नेक्स्ट वीडियो के साथ। Thanks for watching, bye bye, take care and have fun.